नमस्कार साथियों मैं आपका अपना आरेस कुमावत और आप सभी का हमारी यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है इसीक साथ हम सुरू करते हैं आज का ये टेस्ट देखते हैं अपना पहला परसंड कि राजस्तान का दक्षनी अक्षांस है प्रियसातियों परसंद्वारा सुनिएगा कि राजस्तान का दक्षनी अक्षांस है प्रियसातियों आप अपना राइट अंसर सोच लीजिएगा हाँ तो साथियों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा ओप्षन नमबर तीन यानि तेश डिगरी तीन मिन्ट उत्री अक्षांस देखिएगा इस एक साथ अपना नेक्स्ट क्यूशन कि राजस्तान की पश्यम से पूरव की लंबाई कितनी है आप्षन एक आट सो चब्श किलो मेटर आप्षन दो आट सो उने तर वलग मेटर आप्षन तीन नो सो चब्श किलो मेटर आप्षन चार आट सो उने तर किलो मेटर प्रियसात्यों परसंद्वारा सुनिएगा कि राजस्तान की पश्यम से पूरव की लंबाई कितनी है option एक ऐाट सोचबविस किलोमेटर option दो है 809 तर वरगमिल option तीन है 9206 किलोमेटर option 4 है 809 किलोमेटर पिरिय सात्य। आप इसके साथ अपना right answer सोच लिजीगा हाँ तो सात्य। जो इसका right answer है वो है option number 4 यानी 809 तर किलोमेटर देखते हैं शिक साथ अपना next person की उद्यपूर संबाग में कौन सा जिला नहीं आता option एक है परताबगड, option दो है राजसमंद, option तीन है बांसवाड़, option चार है सिरोई पिरे साथियों person द्वारा सुनिएगा की उद्यपूर संबाग में कौन सा जिला नहीं आता option 1 परतावगड, option 2 राजसमंद, option 3 बांसवाड, option 4 शिरोह, आप इसका राइट अंसर चुन लीजिएगा हैं तो फिरी साथियों जो इसका राइट अंसर है वो होगा option नमबर 4 यानि की शिरोह देखते हैं अपना next person की राजस्तान के किस जिले में सरव पर्थम सुर्य उद्य होता है option 1 है जैपूर, option 2 है बिकानेर, option 3 है जैसलमेर, option 4 है उद्यपूर पिरी साथियों परसन द्वारा सुनिएगा की राजस्तान के किस जिले में सरव पर्थम सुर्य उद्य होता है अप्सन एक जेपूर, अप्सन दो विकानेर, अप्सन तीन, जेसलमेर, अप्सन चार उद्यपूर फिरी साथियों आप इसका राइट अंसर सोच लीजिएगा हाँ तो साथियों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा अंसर नंबर एक यानि कि जेपूर इसे के साथ देखते हैं अपना next person की कट्रा गाउं जेसल मेर किस रेखा परस्तित है option एक उनेतर डिगरी 30 मिंट पश्यम देशांतर option दो उनेतर डिगरी 30 मिंट पूर्वी देशांतर option तीन अटसर डिगरी 7 मिंट पूर्वी देशांतर option 4, 78 degree, 17 mint, पूर्वी देशांतर फिर ये साथियो परशन द्वारा सुनिएगा कि कट्रा गाउन जेसल मेर किस रेखा परस्तित है तो इसके लिए अपने पास option 1 है, 13 degree, 30 mint, पश्यमी देशांतर option 2 है, 13 degree, 30 mint, पूर्वी देशांतर option 3 है, 68 degree, 7 mint, पूर्वी देशांतर option 4 है, 78 degree, 17 mint, पूर्वी देशांतर पिरी साथियो इसी एक साथ आप अपना राइट अंसर चुन लिजिएगा तो साथियो जो इसका राइट अंसर होगा, वो होगा अंसर नंबर 2 यानि कि 99 degree, 30 mint, पूर्वी देशांतर देखे अपना next person की 23 degree, 3 mint, 3,1 से 30 degree, 12 mint, 3,1 के मध्ये कितना अंतर है option 826 km, option 2, 333 km, option 3, 899 km, option 4, 825 km पिरी साथियो परशन द्वारा सुनिएगा 23 degree, 3 mint, 3,1 से 30 degree, 12 mint, 3,1 के मध्ये कितना अंतर है option 1, 826 km, option 2, 333 km, option 3, 899 km, option 4, 825 km इस इक साथ पिरी साथियो आप अपना राइट अंसर सुन लिजिएगा हाँ तो पिरी साथियो जो इसके लिए राइट अंसर होगा वो होगा option नंबर 1, यानि 826 km इस इक साथ जानते हैं अपना next person की कौन साथ जिला दो राज्यों के साथ सिमान नहीं बनाता है option 1, हनमानगर, option 2, भर्तपूर, option 3, गंगानगर, option 4, दोलपूर पिरी साथियो परसन द्वारा सुनीगा की कौन सा जिला दो राज्यों के साथ सिमान नहीं बनाता option 1, हनमानगर, option 2, भर्तपूर, option 3, गंगानगर, option 4, दोलपूर पिर ये साथियो इसे एक साथ अपना राइट अंसर सोच लीचीगा हाँ तो साथियो जो इसका राइट अंसर है वो होगा ओप्सन नमबर तीन यानि की गंगा नगर देखते पिर ये साथियो अपना नेक्स्ट पर्षन की राजस्तान बारत के कुल छेतर फल का कितना परतिसत है ओप्सन एक दो पॉइंट चार ओप्सन दो दस पॉइंट इकतारिस ओप्सन तीन नो पॉइंट सतावन ओप्सन चार सत्रा पॉइंट पांच पिरिये साथियों परसंद्वारा सुनिएगा कि राजस्तान बारत के कुल छेतरफल का कितना परतिसत है Option 1, 2.4% Option 2, 10.41% Option 3, 9.57% Option 4, 17.5% इसीक साथ पिरे साथियों आप अपना राइट अंसर सोच लीचिएगा आथो साथियों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा Option नमबर 2 यानि कि 10.41% अब देखते हैं अपना नेक्स्ट पर्षन कि राज़स्तान के किस जिले की केवल अंतर राज्य सिमा है Option 1 है गंगानगर Option 2 है जेसल मेर Option 3 है बाड मेर Option 4 है शिरोई पिरिये साथियो परसंद द्वारा सुनिएगा कि राजस्तान के किस जिले की केवल अंतर राज्य सिमा है उप्षन एक गंगानगर उप्षन दो जैसलमेर उप्षन तिन बाडमेर उप्षन चार सिरोही पिरिये साथियो इस एक साथ आप अपना राइट अंसर चुन लेजिएगा हाँ तो पिरिये साथियो जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा अंसर नंबर चार यानि की सिरोही देखिए अपना नेक्स्ट परसंद की मद्दे परदेश से किस जिले की सिमा नहीं लगती प्रदेश से किस जिले की सिमा नहीं लगती ओप्सन एक डुंगरपूर ओप्सन दो बांस वाड़ा ओप्सन तिन परताबगड ओप्सन च्यार बारा पिरे सातियों आप अपना राइट अंसर चुनली जीएगा हाँ तो पिरे सातियों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा अंसर नमबर एक यानि कि डुंगरपूर देखते हैं इसी के साथ अपना नेक्ष्ट परसन की राज़स्थान का एसा जिला जिसकी अंतर राज्य सिमा विखंडित है अप्सन एक है परताबगट अप्सन दो है चितोडगट अप्सन तीन है दोलपूर अप्सन चार है बाडमिर पिरे सातियों परसन द्वारा सुनिएगा कि राज़स्थान का एसा जिला जिसकी अंतर राज्य सिमा विखंडित है अप्सन एक परताबगट अप्सन दो अंसर चुन लिजिएगा हाँ तो साथियों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा अंसर नंबर दो यानि की चितोडगड देखते हैं इस इक साथ अपना नेक्ष्ट परसंड की राज़स्तान के केवल अंतर राज्ये सिमा वाले जिले हैं अप्शन एक है 21 अप्शन दो है 23 अप्शन तीन है 25 अप्शन चियार है 8 पिर ये साथियों परसंड वारे सुनिएगा कि राज़स्तान के केवल अंतर राज्ये सिमा वाले जिले हैं अप्शन एक 21 अप्शन दो तेज अप्शन तीन पचिस option 4, 8 बिरिये साथियों आप इस एक साथ अपना right answer चुन लीजिएगा हाथ तो साथियों जो इसका right answer है वो है option number 1 यानि की 21 देखते हैं अपना next person की राज़स्थान की कुल previous हिमा है option 1, 1070 option 2, 620 option 3, 48, 150 option 4, 33, 10 पिरिये साथियों परसंद्वारा सुनिएगा की राज़स्थान की कुल प्रीदिये सिमा है तो option 1 है 1070 option 2 है 69, 20 option 3 है 48, 40 option 4 है 33, 10 पिरिये साथियों इस एक साथ आप अपना right answer चुन लीजिएगा हाथ तो साथियों जो इसका right answer होगा वो होगा option number 2 यानि की 69, 20 पिरिये साथियों परसंद्वारा देख लीजिएगा की राज़स्थान के साथ लगने वाली अंतरराष्ट्रिये सिमा की लंबाई है option number 1 है 1070 option number 2 है 464 option number 3 है 3310 option number 4 है 48, 40 पिरिये साथियों परसंद्वारा सुनिएगा कि राजस्तान के साथ लगने वाली अंतराश्ट्रिय सीमा की लंबाई है ओप्सन नमबर 1, 1070 ओप्सन नमबर 2, 464 ओप्सन नमबर 3, 3310 ओप्सन नमबर 4, 4850 प्रिय साथियो इसी साथ आप अपना राइट अंसर सोच लीजिएगा हाँ तो साथियो जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा ओप्सन नमबर 1 यानि की 1070 देखिये अपना नेक्स्ट पर्शन की किस जिले की सरवादिक सिमा पाकिस्तान से लगती है ओप्सन नमबर 1, विकानेर ओप्सन नमबर 2, गंगानगर ओप्सन नमबर 3, जेसल मेर ओप्सन नमबर 4, बाड मेर पिरिये साथियो पर्शन द्वारा सुनिएगा कि किस जिले की सरवादिक सिमा पाकिस्तान से लगती है ओप्सन 1, विकानेर ओप्सन 2, गंगानगर ओप्सन 3, जेसल मेर ओप्सन 4, बाड मेर पिर सात्यों इस इक साथ आप अपना राइट अंसर चुन लीजिएगा हाँ पिर इस सात्यों जो इसका राइट अंसर है वो है अंसर नमबर 3 यानि कि जेसलमेर देखते हैं इस इक साथ अपना नेक्स्ट पर्षन की राज़स्तान के उत्तर से दक्सिन वैपस्यम से पुरव विस्तार में कितना अंतर है ओप्षन 1 है 66 km, ओप्षन 2 है 26 km, ओप्षन 3 है 33 km, ओप्षन 4 है 43 km देखते हैं अपना नेक्स्ट पर्षन की कि राज़स्तान की राज़स्तान के उत्तर से दक्सिन वैपस्यम से पुरव विस्तार में कितना अंतर है ओप्षन 1 है 66 km, ओप्षन 2 है 26 km, ओप्षन 3 है 33 km, ओप्षन 4 है 43 km पर ये साथ्यों आप अपना राइट अंसर चुन लीजिएगा हाँ तो साथ्यों जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा ओप्षन 4 यानि की 43 km देखते हैं अपना नेक्स्ट पर्षन की किस जिले में सूर्य की किरने सरवादिक तिर्ची पड़ती है ओप्षन 1 है गंगा नगर ओप्षन 2 जेसल मेर ओप्षन 3 धौलपूर ओप्षन 4 बांसवड़ा पर ये साथ्यों पर्षन द्वारा देखिएगा कि किस जिले में सूर्य की किरने सरवादिक तिर्ची पड़ती है अप्शन एक गंगानगर, अप्शन दो जैसल मेर, अप्शन तीन धोलपूर, अप्शन चार बांसवड़ा, इसीक साथ आप अपना राइट अंसर चुनली जिएगा हाँ तो पिरिये साथियों जो इसका राइट अंसर होगा, वो होगा ओप्शन नंबर एक यानि कि गंगानगर देखिए अपना नेक्स्ट पर्षन की राज्यस्तान का पश्यमी बिंदू है अप्शन एक कोणा गाम, अप्शन दो बोरकुंड, अप्शन तीन कट्रा, अप्शन चार सिलाना पिरिये साथियों पर्षन द्वारा सुनिएगा कि राज्यस्तान का पश्यमी बिंदू है आप्षन एक कोणा गाम आप्षन दो बोरकूंट आप्षन तीन कटरा आप्षन चार सिलाना इसीक साथ आप अपना राइट अंसर चुन ली जिएगा हाथ पिर ये साथियो जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा आप्षन नमबर तीन यानि की कटरा इसीक साथ जानते हैं अपना नेक्स्ट पर्षन कि किस जिले की सिमा अन्य किसी राज्य से नहीं लगती प्रिये साथियों परसंद्वारा सुनिएगा कि किस जिले की सिमा अन्य किसी राज्य से नहीं लगती प्रिये साथियों आप इसी साथ आपका अपना राइट अंसर चुन लिजिएगा प्रिये साथियों जो इसका राइट अंसर है वो होगा अंसर नमबर दो यानि की बुंदी प्रिये साथियों अपना नेक्स्ट परसंद जानने से पहले अगर आपने हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज आप इसे जरूर जरूर सस्क्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे से जुड़ा हुआ हर वीडियो आप तक पहुंच सके और आप जिसका ज़्यादा से ज़्यादा लब उठा सके जानते हैं सिख साथ अपना लाष्ट परसंद की राज़स्थान का 27 जिला कौन सा बनाया गया पर ये साथियो इसे साथ आप अपना राइट अंसर चुन लीजिएगा हाँ तो साथियो जो इसका राइट अंसर होगा वो होगा ऑप्शन नमबर एक यानि की धोलपूर धन्यवाद साथियो मैं आसा करता हूं कि आपको मेरी टेस्ट स्रीज बहुत पसंद आई होगी तथा साथ ही मैं आसा करता हूँ कि आपके कितने परसन सही होती हैं ये आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तथा आप हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब एवं लाइक करिएगा और आपके अन्य अगर भाई भैन या पिरिये कोई मित्र त्यारी करें तो इस वीडियो को उन तक भी शेयर करिएगा जे हिन जे वारत